जिस फोन से आप इस वीडियो को देख रहे हो और इस फोन में जितना भी आपका डाटा है, चाहे वो कोई आपकी पर्सनल फोटोज हो या वीडियोस हो या कोई आपका बैंक अकाउंट लिंक हो, अगर ऐसा हो वो पूरे का पूरा डाटा किसी और के पास चला जाए या अभी इस वक्त आपके फोन का जो एक्सेस है किसी और के हाथ में हो और आपका वो डाटा लीक हो जाए, इससे आपकी लाइफ पे कितना ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा ये आप बेहतर समझ सकते हैं, और कितना ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा ये आपको ज़्यादा पता होगा मेरे से, ठीक है। तो दोस्तों अभी फ़िलहाल क्या हो रहा है कि जैसे कि ए आई का ज़माना चल रहा है, बहुत सारे फ़ोन हैक्स हो रहे हैं और आज मैं आपको एक ऐसी मिस्टेक बताने वाला हूं जो अक्सर आप लोग भी करते हो, मैं भी करता था और अभी इस वक्त बहुत सारे लोग ये गलती कर रहे हैं, जिससे होगा क्या कि जो भी आप अपने फ़ोन पे एक्टिविटी करोगे, आप अपने फ़ोन में कुछ भी काम करते हो, वो दूसरा कोई भी पर्सन उसको देख रहा है और जितना भी आपके फ़ोन के अंदर डाटा है वो कोई भी बंदा या कोई वो हैकर हो सकता है या आपका कोई फ्रेंड हो सकता है या कोई भी हो सकता है, वो पूरे का पूरा डाटा अपने पास डाउनलोड कर लेगा किसी भी वक्त आपकी एक छोटी सी मिस्टेक के कारण। तो अक्सर बहुत सारे लोग कौन सी वो मिस्टेक कर रहे हैं वही मैं आपको बताऊंगा आज इस वीडियो में। अगर आपने वो मिस्टेक कर रखी है तो आज से बंद कर दीजिए और अभी से स्टार्ट कर दीजिए वो सब करना जैसे मैं आपको बताऊंगा अब इस वक्त इस वीडियो में। तो दोस्तों होता क्या है, आप ध्यान से सुनिए, यहाँ साइड पे देखिए, मान लो मैंने गूगल प्ले स्टोर से किसी ऐप को इंस्टॉल किया है, तो जब हम किसी ऐप को इंस्टॉल करते हैं तो वहां पे कभी कभार हमारे से ऐप्स परमिशन मांगती है, तो हम लोग क्या करते हैं, परमिशन अलाउ कर देते हैं, उसके बाद उस ऐप को यूज करते हैं। तो दोस्तों काफी टाइम हम उसको यूज कर लेते हैं ऐप को परमिशन देकर, ठीक है। अब मान लो हमें उस ऐप को किसी भी रीजन के कारण अनइंस्टॉल करना है, ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, तो हम सीधा ही उसको अनइंस्टॉल कर देते हैं, जो सबसे बड़ी गलती करते हैं, क्योंकि हमने उस ऐप को अपने फोन का जो परमिशन है वो दे रखा होता है, ठीक है। तो किसी ने म्यूजिक का दे रखा होता है, कोई नोटिफिकेशन का, कुछ वीडियोस का, कुछ माइक का, माइक्रोफोन का, ऐसे कुछ परमिशन हमने अलाउ किए होते हैं। तो जब हम ऐप को अनइंस्टॉल कर देते हैं तो ऐप तो अनइंस्टॉल हो जाता है, लेकिन हमने जो परमिशन दे रखी होती है वो परमिशन उस ऐप के ओनर के या उनकी टीम के पास ही रहती है। तो हमें क्या करना होता है कि जब भी हमें किसी ऐप को अनइंस्टॉल करना है तो सबसे पहले आप उन परमिशंस को do not allow कीजिए, ठीक है। तो वहां पे परमिशन का ऑप्शन होता है, तो उस पर आपको क्लिक कर कर देखना है सबसे पहले कि आपने परमिशन दे रखी है या नहीं, तो परमिशन do not allow कीजिए, उसके बाद ही आप उस ऐप को अनइंस्टॉल कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों अभी मुझे पता है ये बहुत सारे लोग ऐसी मिस्टेक करते हैं जो डायरेक्ट ऐप को अनइंस्टॉल कर देते हैं, वैसे बहुत सारे रीज़न होते हैं फ़ोन हैक होने के, लेकिन ये एक ऐसा रीज़न मैंने आपको बताया है, ये गलती हर कोई करता है और इस चीज़ के बारे में कहीं पे बात भी ज़्यादा नहीं की किसी ने, यूट्यूब पे या इंस्टाग्राम कहीं पे बात नहीं की, तो सोचा ये जानकारी आपको दी जाए ताकि आपका फ़ोन हैक ना हो, ठीक है। वैसे और बहुत सारे रीज़न होते हैं, लेकिन ये मैंने एक आपको ऐसा रीज़न बताया है जो बहुत सारे लोग ऐसी मिस्टेक करते हैं। तो नेक्स्ट टाइम जब भी आपको किसी ऐप को अनइंस्टॉल करना है तो सबसे पहले आपको परमिशन do not allow करने हैं, वो आपको चेक करना है, उसके बाद ही अनइंस्टॉल करना है। डायरेक्ट अनइंस्टॉल कभी भी नहीं करना किसी भी ऐप को, ठीक है। और वैसे मुझे आज ये वीडियो अपलोड नहीं करना था, मुझे कोई और टॉपिक पे वीडियो बनाना था, लेकिन हैकिंग के मामले बहुत बढ़ रहे हैं तो सोचा ये चीज़ किसी ने बताया नहीं है तो आप सबको बता दूं। तो चलिए दोस्तों, अभी आपके माइंड में कोई और भी डाउट आता है किसी भी तरीके का, वो आप पूछ सकते हैं इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में। तो आज की वीडियो को एंड करते हैं यहीं पे और फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए thank you so much.